पाठ सात, वचन, नंबर। दिए गए चित्र में आपने देखा कि कुछ चीज़ें एक हैं, जबकि कुछ चीज़ें एक से अधिक हैं, जैसे एक, पथ, लड़का, पुरुष, बेंच, स्त्री। अनेक, पेड़ रंग बिरंगे फूल, लैंप पोस्ट, पक्षी। वचन का अर्थ होता है संख्या। वचन की पहचान संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अथवा क्रिया से होती है। इस प्रकार शब्द के जिस रूप से उसकी संख्या का पता चले, उसे वचन कहते हैं। वचन के भेद। वचन के दो भेद हैं। पहला एक वचन, दूसरा बहुवचन। एक वचन। किसी भी व्यक्ति, वस्तु अथवा पदार्थ के संख्या में एक होने पर उसके एक वचन होने का बोध होता है, जैसे पत्ता, मछली, तारा, पेंसिल। बहुवचन। किसी भी व्यक्ति, वस्तु अथवा पदार्थ के संख्या में एक से अधिक होने पर उनके बहुवचन होने का बोध होता है, जैसे पत्ते, मछलियाँ, तारे, पेंसिलें। विशेष। कुछ शब्द सदा एक वचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे बारिश, पानी, घी, दही, आकाश, जनता, भीड़, ईश्वर आदि। कुछ शब्द सदा बहुवचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे हस्ताक्षर, आँसू, दर्शन, प्राण, दाम, लोग, होश, समाचार, बाल आदि। आदर देने के लिए बहुवचन का प्रयोग किया जाता है, जैसे पिताजी बाज़ार गए हैं, हमारे अध्यापक बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। आइए कुछ और एक वचन तथा उनके बहुवचन रूप को जानें। एक वचन, बहुवचन। गेंद, गेंदें, कपड़ा, कपड़े, गमला, गमले, लड़की, लड़कियाँ, तितली, तितलियाँ, रानी, रानियाँ, चादर, चादरें, दुकान, दुकानें, चूहा, चूहे, माला, मालाएँ, रोटी, रोटियाँ, माता, माताएँ, रात, रातें, कमरा, कमरे, पुस्तक, पुस्तकें, सड़क, सड़कें, बेटा, बेटे, केला, केले, पत्ता, पत्ते, बेल, बेलें, नदी, नदियाँ, कांटा, कांटे, बूंद, बूंदें, नहर, नहरें, गाड़ी, गाड़ियाँ, सेना, सेनाएँ, बोली, बोलियाँ, साड़ी, साड़ियाँ, बाला, बालाएँ, पलक, पलकें, फव्वारा, फव्वारे, चुटकुला, चुटकुले, घड़ी, घड़ियाँ, खाई, खाइयाँ, सीढ़ी, सीढ़ियाँ, बुढ़िया, बुढ़ियाँ, परीक्षा, परीक्षाएँ, बीमारी, बीमारियाँ, तस्वीर, तस्वीरें, इल्ली, इल्लियाँ, मछली, मछलियाँ, रस्सी, रस्सियाँ, मीनार, मीनारें, बगीचा, बगीचे, गायिका, गायिकाएँ, महिला, महिलाएँ, आँख, आँखें, दीवार, दीवारें, बच्चा, बच्चे, चाबी, चाबियाँ, गुड़िया, गुड़ियाँ, पंखा, पंखे, शाखा, शाखाएँ, भाषा, भाषाएँ, क्यारी, क्यारियाँ, किताब, किताबें, बिल्ली, बिल्लियाँ, वस्तु, वस्तुएँ, चेहरा, चेहरे, मूर्ति, मूर्तियाँ, भुजा, भुजाएँ, चिड़िया, चिड़ियाँ, गाना, गाने।